Hey welcome back to our channel. तो आज के इस वीडियो में जानेंगे आपको किसी भी बैंक के खिलाफ complaint कैसे करनी है। अगर बैंक आपकी नहीं सुनता है तो आपको RBI में complaint कैसे करनी है, इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, उसमें सर्च करना है banking Ombudsman. ओके, इसका link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी डायरेक्ट link पे क्लिक करके आप इस पेज पे पहुँच सकते हैं। उसके बाद आपने banking ombudsman Reserve Bank of India, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे कंप्लेंट्स पे आपको क्लिक करना है। नीचे आप देखेंगे यहाँ पे आपको किसके अगेंस्ट complaint करना है। अगर RBI के करना है तो यहाँ पे RBI अगेंस्ट RBI इसमें क्लिक करना है। अगर बैंक के खिलाफ करना है तो यहाँ पे आप click here to file a complaint against banks, इस पर आपको क्लिक करना है। ओके, अभी यहाँ पे देखेंगे ऑप्शन है फाइल अ complaint, इस पर आपको क्लिक करना है। नीचे आप ट्रैक कर सकते हैं जो आपने complaint की है, बट अभी तक complaint नहीं की है तो आप ट्रैक नहीं कर सकते हम इसको। तो सबसे पहले फाइल अ complaint पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे आपको एक कैप्चा दिख रहा है, ये आपने यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट complaint डिटेल्स, यहाँ पे आपको अपना नेम डालना है, name of the complaint and mobile number. उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक करना है, आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। यहाँ पे आप देखेंगे OTP is successfully verified, complaint details. सबसे पहले जो आपने नेम फिल किया था वो यहाँ पे आ जाएगा, आपका नेम एंड मोबाइल नंबर आपने डालना है। ईमेल एड्रेस ऑप्शनल है, वो आप डालना चाहते हो तो डाल सकते हैं। complaint कैटेगरी पे क्लिक करना है एंड कैटेगरी आपने सेलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पे इंडिविजुअल है या फिर individual business, limited company, trust, जो भी है वो आपने सीनियर सिटीजन से रिलेटेड है। ओके, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट, तो यहाँ पे मेरे इंडिविजुअल है तो मैं इंडिविजुअल पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद नीचे आप देखेंगे यहाँ पे एज, आपको यहाँ पे अपनी एज फिल कर लेनी है। उसके बाद सेलेक्ट जेंडर, जेंडर आपने सेलेक्ट कर लेना है यहाँ से। नीचे है complaint स्टेट ऑफ रेसिडेंस, तो यहाँ से आपने सेलेक्ट पे क्लिक करके जो स्टेट है उसको आपने सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना एड्रेस डालना है, पिन कोड डालना है। यहाँ पे आपको एंटिटी, कंपनी नेम या फिर बैंक का जो नेम है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है यहाँ पे। उसके बाद आपने नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। Have you filled a written and electronic complaint, तो आपने उस कंपनी बैंक के अगेंस्ट अगर complaint फाइल की है, रिटर्न हो या इलेक्ट्रॉनिक, मतलब ऑनलाइन उनकी वेबसाइट पे जाके कहीं से भी अगर आपने complaint की हो किसी भी प्रकार की, तो येस करें, अदरवाइज़ नो करें। तो मैंने नहीं की थी तो मैं नो कर लूँगा। उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने दूसरा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे लोन डिपॉजिट अकाउंट नंबर, तो आपको अकाउंट नंबर यहाँ पे डालना है। अगर आप नहीं डालना चाहते तो छोड़ सकते हैं इसको, ऑप्शनल है, बट आप डाल लेना इसमें। ओके, उसके बाद फैक्ट्स ऑफ द complaint, यहाँ पे शिकायत के तथ्य आपने लिखने हैं, जो भी आपकी प्रॉब्लम है, debit card, pension, credit card, जिससे भी रिलेटेड आपकी प्रॉब्लम है, जो भी है वो आपने इसमें लिख देना है। ओके, नीचे अपलोड फाइल्स है, तो फाइल आपको यहाँ पे सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करके फाइल अपलोड करनी है। एंड जो उसका मैक्सिमम फाइल आप कितनी कर सकते हैं, नॉट मोर देन फाइव, पाँच से ज़्यादा फाइल आप इसमें अपलोड नहीं करेंगे। एंड उनका साइज़ होना चाहिए दो एम बी। अगर आपको फाइल का साइज़ रिसाइज करना नहीं आता तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप फाइल का साइज़ रिसाइज कर सकते हैं। ओके, उसके बाद आपने अपलोड पे क्लिक कर लेना है एंड नीचे उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे थैंक यू एंड जो आपकी फ़ाइल है वहाँ पे सबमिट हो चुकी है। एंड नीचे आप देखेंगे you can download your complaint closure letter by clicking here download PDF. इसमें क्लिक करके आप जो आपने complaint फाइल किया उसका पीडीएफ आप इसमें डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पे जो पीडीएफ आप देख सकते हैं Reserve Bank of India and यहाँ पे डेट आपको दिखेगा एंड जो आपका वो नंबर है जिससे आप ट्रैक करेंगे RBI C M S, वो नंबर आपको यहाँ पे दिखाई देगा। एंड यहाँ पे आपका नेम और नीचे इसमें पढ़ सकते हैं टोल फ्री नंबर दिया है और यही सब लिखा है कि अगर थर्टी डेज़ के अंदर जिसके खिलाफ आपने complaint की वो आपको रिप्लाई नहीं करता है तो आप दोबारा complaint कर सकते हैं RBI को। एंड ये सब कुछ है। ओके, तो इसी तरह से आप किसी भी बैंक की complaint फाइल कर सकते हैं RBI को। एंड नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे आपको ट्रैक कैसे करनी है अपनी complaint, जो आपको एसएमएस में भी आपको complaint नंबर आएगा, वो complaint नंबर डालने के बाद आपको ट्रैक कैसे करना है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था and thanks for watching, see you in next video.